वेल्कम टु कवीता जिन्दोरी जाईका आज हम बना रहे हैं कलरफूल आइस केंडी पॉप्सिकल्स ये बच्चों और बड़ो सभी को बहुत पसंद आता है और इससे बनाना बहुत ही आसान है इससे बनाने के लिए हमें चाहिए औरेंज सिरप, खस सिरप और रोज सिरप ये मार्केट में इजिली अवेलेबल है इसके साथ चाहिए हमें पानी, एक निबू, कैंडी बनाने के लिए चाहिए कैंडी मेकर यहाँ पर हम सबसे पहले एक ग्लास में वन फॉर्थ ग्लास और इंज सिरप लेंगे इसमें हम आधा ग्लास पानी मिलाएंगे इसे हम अलग रख लेंगे अब हम वन फॉर्थ ग्लास खस सिरप लेंगे इसमें आधा ग्लास पानी डालेंगे और आदे निबू का रस डालेंगे इसमें और इसे मिक्स कर लेंगे अब हम अगले ग्लास में वन फोर्थ कप रोस्चिरप लेंगे इसमें भी आदा ग्लास पानी डालेंगे इसमें भी हम आदे निबू का रस डालेंगे मिक्स कर लेंगे अब हम इन्हें एक एक करके केंडी मेकर में डालेंगे अब हम इसे भी डाल देंगे अब ओरेंज वाला डाल देंगे अब हम इन में स्टिक्स लगा देंगे आप चाहें तो इस तरह की इस्टिक्स यूज़ कर सकते हैं अब हम इन्हें 10 गंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे ये देखिए मैंने कुछ कैंडी पहले से बना कर तयार रखी है इन्हें निकालने के लिए एक ग्लास में पानी लेंगे और उसमें इस तरह से डुबा देंगे इसे इसे एक मिनिट तक डुबोगर रखेंगे पानी में ये देखिए कैंडी बन कर तयार है इसी तरह सारी कैंडी को निकाल लेंगे आपको मेरी कैंडी की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और विस्तर की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए झाले के लिए मेरे को लोग अगर25 फैपर मेरे कीजिए प्रशमों झाले क customs सब्सक्राइब का लेंगे प्रशमों बन का ताहने शेखब कीजए